नमस्कार किसान भाईयों, किश्वाय मंडी अपडेट्स में एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है चलिए जान लेते हैं कि आज याने की 8 नवंबर को राजिस्तान की मंडियों में क्या रहे फसलों के दाम शुरुवात करते हैं चने से, तो मालपूरा की मंडी में चने के दाम थे 4712 रुपए, निवाई की मंडी में चने के दाम थे 4895 रुपए, मेडात सटी की मंडी में थे 4675 रुपए, भगत की कोठी मंडी में थे 4750 रुपए जीरे की बात करें तो मालपूरा की मंडी में जीरे के दाम थे 9700 रुपए जोदपूर की मंडी में थे 14000 रुपए मेडाप सटी की मंडी में थे 15600 रुपए जुआर की बात करें तो बीजेनगर की मंडी में जुआर के दाम थे 1945 रुपए मालपूरा की मंडी में थे 2525 रुपए निवाई की मंडी में थे 2351 रुपए मक्य की बात करें तो बिजनगर की मंडी में मक्य के दाम थे 2152 रुपए मालपूरा की मंडी में थे 2351 रुपए अब बात करते हैं मूं की तो बिजनगर की मंडी में मुंग के दाम थे 5,811 रुपए, मालपूरा की मंडी में थे 6,270 रुपए, सूरतगर की मंडी में थे 6,170 रुपए, जोदपुर की मंडी में थे 6,400 रुपए, मेडाज सिटी की मंडी में थे 7,000 रुपए, भगत की कोटी मंडी में थे 6,900 रुप अब बात करते हैं उलत की तो बिजनेगर की मंडी में उलत के दाम थे 4,800 रुपए मालपुरा की मंडी में थे 6,350 रुपए निवाई की मंडी में थे 6,61 रुपए लेस्न की बात करें तो सूरत गड़ की मंडी में इस के दाम थे 4,800 रुपए मेडाचिटी की मंडी में इस के दाम थे 5,000 रुपए मुवफली की बात करें तो निवाई की मंडी में मुवफली के दाम थे 5,784 रुपए प्यास कदामों की बात करें, तो गोलुवाला की मंडी में प्यास कदाम थे 4,500 रुपए, संगरिया की मंडी में थे 2,100 रुपए, सुरजगर की मंडी में थे 1,600 रुपए, बालुत्रा की मंडी में थे 2,000 रुपए, जैसल मेर की मंडी में थे 2,500 रुपए, मेडात सठी की मं मंडी में थे पचीस सो रुपए अब बात करते हैं टामाटर की तो बिजे नगर की मंडी में टामाटर के दाम थे अठाइस सो सत्तर रुपए सुरजगर की मंडी में थे दो हजार रुपए जालूर की मंडी में थे तीन हजार रुपए मेडा सिटी की मंडी में थे दो हजार राजसामंत की मंडी में थे 4000 रुपए अब बात करते हैं गेहूं की तो बिजेनगर के मंडी में गेहूं के दाम थे 1981 रुपए मालपूरा की मंडी में थे 1951 रुपए निवाई की मंडी में थे 2030 रुपए किसान भाईयों आज के राजिस्तान के मंडिय अप्डेट्स में बस इतना ही आपको ये अप्डेट्स कैसे लगे हमें कमेट सेक्शन में लिखकर जरूर दाईएगा धन्यवाद